Hello students, welcome to education at home. आज हम स्टडी करने वाले हैं, आज हम शुरुआत कर रहे हैं politics in India since independence class twelfth में, जो प्लस टू क्लास में political science की बुक होती है उसको हम आज स्टडी करेंगे। तो ये जो uh, इसका फर्स्ट, सबसे फर्स्ट चैप्टर जो है वो है challenges of nation building, यानी कि हमें अपने देश को एक बिल्डिंग की तरह खड़ा करने में क्या-क्या चैलेंजेस आए। आज हम जिस मुकाम पर पहुंच चुके हैं अपने कॉन्स्टिट्यूशन और बहुत सारी चीज़ों के साथ, वो हमें जो है शुरुआत से देखेंगे। तो इसका फर्स्ट चैप्टर होता है हमारा challenges of nation building. तो मैं आपको और भी चैप्टर्स के जो है थोड़ा ब्रीफ बता देती हूँ कि उनके अंदर क्या-क्या है। तो हमारे फर्स्ट चैप्टर के अंदर ये है कि जो नेशन बिल्डिंग है उसमें जो है तीन चैलेंजेस आए। जो फर्स्ट चैलेंज है उसको हम स्टडी करेंगे इस चैप्टर के अंदर, बाकी दो चैप्टर के अंदर नेक्स्ट में हम बाकी के दो चैलेंजेस को स्टडी करेंगे। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो please like, share and subscribe this channel और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। आपको जो है यहाँ पर मैं अ, समझाने की कोशिश करूँगी बहुत अच्छे से कि किस तरीके से आप जो है स्टेप वाइज जो है स्टडी करेंगे तो आपको सारी चीज़ें याद भी रहेंगी और आप जो है उसको शुरू कर सकते हैं बहुत अच्छे से स्टडीज़ की। अब इसके अंदर नौ चैप्टर होने वाले हैं। तो नाइन चैप्टर्स में जो है हमारा फर्स्ट चैप्टर है नेशन बिल्डिंग, यानी कि हमें जो है भारत को जो है किस तरीके से हम एक जो है नेशन के रूप में खड़ा करेंगे। उसके बाद दूसरा होता है वन पार्टी डोमिनेंस, जो कि था कांग्रेस का एरा। उस टाइम पे सिर्फ एक ही पार्टी थी। उसके बाद जो है फिर पार्टी तो बहुत सारी थी, लेकिन जो मल्टी पार्टी गवर्नमेंट है वैसा कुछ नहीं था, वन पार्टी डोमिनेंस था गवर्नमेंट के अंदर। उसके बाद हमारा थर्ड चैप्टर होगा प्लान डेवलपमेंट। अब हमारे देश में क्या हो गया है, नेशन बड़ा हो गया है, कुछ साल बीत गए हैं, पॉलिटिकल भी कुछ तरीके से स्टेबल है, ज़्यादा तो नहीं लेकिन स्टेबिलिटी है। उसके बाद जो है हम उसको डेवलप करने की कोशिश करेंगे, उसके लिए हमें प्लानिंग करनी होगी। तो जो जो प्लानिंग हम करेंगे वो इस चैप्टर में आने वाला है। फिर आएगा फोर्थ चैप्टर, यानी कि हमने अपने घर में सारी चीज़ें ठीक कर ली हैं, अब हम जो है दूसरे देशों के साथ अपने जो रिलेशंस हैं उनको सही करेंगे। उसके बाद फिफ्थ चैप्टर में आएगा कि रेस्टोरेशन ऑफ कांग्रेस सिस्टम। अब जो है एक पार्टी की डोमिनेंस के थोड़े टाइम के बाद जो है ज़्यादा दिन नहीं चलता ऐसा एक का राज, तो उसके बाद जो है दूसरा भी आ गया, यानी कि दूसरी सरकारें भी, दूसरी जो गवर्नमेंट है, यानी कि जो हमारे देश में सरकार बनी वो कई सारी पार्टी से मिलके बनी, तो इस तरीके से वो भी उसके बाद आएगी। फिर वो जो है कांग्रेस सिस्टम को रिस्टोर करेंगे, यानी कि हमें फिर से वन पार्टी सिस्टम चाहिए, वो इस तरीके से करेंगे। तो इसके बाद आएगा हमारा सिक्स चैप्टर, जिसमें जो है क्राइसिस ऑफ डेमोक्रेटिक ऑर्डर होगा, यानी कि जो डेमोक्रेसी है उसके अंदर जो क्राइसिस आया है उसको ठीक करने के लिए हमें क्या करना चाहिए। फिर उसके बाद आएगा रीजनल एस्पिरेशंस, यानी कि छोटी छोटी अब हमें एज अ नेशन तो हमने बना लिया, दूसरे देशों से हमने संबंध भी स्थापित कर लिए, लेकिन उसके बाद जो है हमारे देश के अंदर छोटे छोटे जो जगह हैं वहाँ पे क्या क्या हो रहा है उसमें कुछ प्रॉब्लम्स है, जैसे नक्सल जो प्रॉब्लम है वो काफ़ी ज़्यादा है बहुत सारे राज्यों में। उसके बाद आएगा हमारा लास्ट चैप्टर, यानी कि recent developments in Indian Indian politics. तो पॉलिटिक्स के अंदर कुछ अभी जो डेवलपमेंट हुई है उनके बारे में। तो ये वो हमारे नौ चैप्टर होने वाले हैं जिनको हम स्टडी करेंगे। तो इसके बाद हम जो है फर्स्ट चैप्टर में देखेंगे हमें जो नेशन बिल्डिंग में क्या क्या प्रॉब्लम्स आई थी। तो हमारा ये है हमारा फर्स्ट चैप्टर। तो फर्स्ट चैप्टर में क्या है कि जो हमारा देश जो है नया नया आज़ाद हुआ है, उस टाइम पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स के साथ वो पैदा हुआ हमारा देश। एक तरीके से कहा जा सकता है कि हमारे देश के दो हिस्से हो गए उसी टाइम पे। चौदह से पंद्रह अगस्त की ये बात है, यानी कि हमारा देश जो है आधी रात चौदह अगस्त को बारह बजे के बाद जो है आज़ाद हो गया। 1947 की बात है ये। और जो है इंडिया ने अपनी आज़ादी उस टाइम पे पाली। अब आप देखिए, अगर आप बहुत सारे बहुत सारे सालों से आपको जो है किसी ने पकड़ के रखा है, गुलाम बना के रखा है, फिर आप सडनली एकदम से आज़ादी आपको मिल जाती है। लेकिन ये जो है प्लान्ड नहीं था, जिस तरीके से हमने आज़ादी को सोचा वैसे हमें नहीं मिली थी। बहुत सारे चैलेंजेस हमें मिले, हमारे देश के टुकड़े कर दिए गए। इसके तीन तीन टुकड़े हुए, जैसे हमारा भारत, एक पाकिस्तान और एक जिसको आज बांग्लादेश कहा जाता है, उसको ईस्ट पाकिस्तान बोलते थे वो लोग, वो बंगाल से अलग कर दिया गया। इस तरीके से जो है बहुत सारी चीज़ें हुई एक साथ। तो इसको हम स्टडी करना शुरू करते हैं। तो भारत के आज़ाद होने के बाद जो है उन्होंने ट्राइस्ट विद डेस्टिनी, ये वो स्पीच थी जो जवाहरलाल नेहरू ने हमारे देश के आज़ाद होने पर पहली स्पीच हमारे देश के जो जिनको एज अ प्राइम मिनिस्टर चुना गया, वो उन्होंने एक आज़ाद भारत में पहली स्पीच दी जिसको ट्राइस्ट विद डेस्टिनी कहा गया, स्पीच कहा गया। और ये जो है भारत इसका बहुत लंबे समय से इंतज़ार कर रहा था, लेकिन प्लान्ड तरीके से नहीं दिया गया। तो इसके बारे में हमने हिस्ट्री में भी सुना है कि बहुत सारे नेशनल मूवमेंट्स हुए, बहुत सारे जो है मूवमेंट चलाए गए, जिसके बाद हमें जो है आज़ादी मिली। लेकिन बहुत सारे गोल जो हैं उन पे हमें अभी सबसे पहले दो चीज़ों के बारे में सोचना था आज़ाद होने के बाद। उसमें सबसे पहला तो ये था कि हम जो है अपनी जो सरकार है उसको डेमोक्रेटिक तरीके से चलाएंगे, ठीक है। सबसे फर्स्ट तो ये था हम उसको डेमोक्रेटिक तरीके से एक गवर्नमेंट बनाएंगे। फिर वो गवर्नमेंट जो है सेकंड नंबर पे, वो गवर्नमेंट जो है गरीब लोगों के लिए और सामाजिक रूप से पिछड़े हुए लोगों के लिए कि जो उनको ऊपर उठाने के लिए काम करेगी। तो ये दो हमारे मेन गोल थे सरकार बनाने के पीछे कि हमें किस तरीके की सरकार चाहिए और वो क्या करेगी। ठीक है, तो ये अभी तक यहाँ तक क्लियर है आप सबका कि जो हमें सर, सरकार है वो डेमोक्रेटिक चाहिए, यानी कि लोकतांत्रिक सरकार चाहिए, और उसके बाद वो जो है गरीब और सोशली डिसएडवांटेजेस लोगों के लिए वो काम करे, जो ग्रुप्स हैं उनके लिए काम करे। ठीक है, तो यहाँ तक हमारा सेकंड पैराग्राफ ख़त्म हो जाता है। फिर इसके बाद आता है हमारा, लेकिन ये जो गोल्स हैं ये इजी नहीं होने वाले थे, इनमें हमें बहुत सारे काम करने थे। तो सबसे पहला तो प्रॉब्लम्स यही आ जाती है कि हमारा देश जो है बहुत ही मुश्किल सर्कमस्टांसेस में आज़ाद हुआ। अब ये आज़ाद होने के बाद ऐसी सिचुएशन थी, इतनी डिफ़िकल्ट सिचुएशन थी भारत की उस टाइम पे 1947 में कि हमारे पास जो है अनाज की कमी थी, हमारे पास रिसोर्सेज की बहुत ज़्यादा कमी थी, इलिटरेसी बहुत ज़्यादा थी, यानी कि अनपढ़ लोग बहुत ज़्यादा थे। अब जो है गाँव में किसी बहुत ही देहात वाले एरियाज़ में लोग रहते हैं, वहाँ पे उनको क्या पता कोई आ, की आज़ादी हमें मिल चुकी है। कुछ लोग ऐसे भी थे यानी कि जो जंगलों में रहा करते थे, जैसे हमारे हो गए ये ट्राइब्स हो गए जो जंगलों में रहते हैं, शेड्यूल ट्राइब्स जिनको आज कहा जाता है शेड्यूल एरियाज़ में, तो उन लोगों को इस बात से कोई मतलब ही नहीं था कि हमारे देश में क्या चल रहा है बहुत सारे एरियाज़ में। उन वो लोग जो है ना तो उनको अंग्रेज़ों का कुछ प्रॉब्लम होता था कुछ लोगों को तो, और ना उनको आज़ादी से कुछ मतलब था। कुछ लोगों को तो आज़ादी का दिन भी याद नहीं था। तो ये वाली प्रॉब्लम्स को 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 सॉल्व करने के लिए बहुत सारी चीज़ें हमें देखनी पड़ी। जैसे हाँ, उस टाइम पे हमारा जो है डिस्प्लेसमेंट भी हुई, यानी कि डिस्प्लेसमेंट कैसे हुई, यानी कि उन्होंने कहा कि हम इसके दो हिस्से करेंगे, दो हिस्से उन्होंने कहा कर दिया जाए। उसके बाद जो लोग हैं उन्होंने देखा कि सारे हिंदू तो भारत में हैं, लेकिन बाकी लोग जो है कुछ हिंदू उसमें जो है पाकिस्तान में भी रहते हैं, जिसको आज अनडिवाइडेड पंजाब अगर कहें तो वो कुछ हिस्सा उसका पाकिस्तान में है और कुछ हिस्सा इंडिया में है। तो इसको देखते हुए तो उन्होंने सोचा कि अगर हम यहाँ रहेंगे और पाकिस्तान में रहेंगे, कुछ हिंदुओं ने सोचा तो हमें ये लोग रहने नहीं देंगे क्योंकि सभी हिंदू तो वहाँ चले गए। तो फिर धीरे धीरे करके ये डिस्प्लेसमेंट हुआ। ऑलमोस्ट कहा जाता है कि फाइव मिलियन लोग इसमें अफेक्ट हुए। बहुत सारे लोगों को इसमें जो है इधर से उधर देश कंट्री इधर उधर जाना पड़ा। आपने गदर मूवी तो देखी होगी, तो गदर मूवी में ये चीज़ें दिखाई गई हैं कि जो है किस तरीके से लोग एक जगह से रातों रात उनका जो है ठिकाना ही बदल दिया गया, लोग अपना सब कुछ छोड़कर वहाँ से कहीं और चले गए। तो ये था ट्रोमा ऑफ डिस्प्लेसमेंट।
तो ये वो सिचुएशन थी जिसके अंदर भारत ने अपनी जर्नी को शुरू किया। इसके ऑब्जेक्टिव बहुत ज़्यादा थे, यानी कि किस तरीके से भारत को स्टेबल किया जाए, कल्चरली स्टेबल किया जाए, पॉलिटिकली स्टेबल किया जाए। इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें जो है नए हमारे नेशन में चैलेंजेस के रूप में आई। भारत के आज़ाद होने के बाद उसके सामने थे तीन चैलेंजेस। तो सबसे पहला चैलेंजेस तो ये था कि जो भारत है उसको एक नेशन की शेप कैसे दी जाए, क्योंकि उस टाइम पे पहले तो उसके टुकड़े कर दिए गए तीन तीन, जिसमें एक था इंडिया, फिर पाकिस्तान और दूसरा ईस्ट पाकिस्तान जिसको बांग्लादेश कहा जाता है अब। उसके अलावा जो है भारत के अंदर ही 500 से ज़्यादा प्रिंसिपैलिटीज़ थी, यानी कि छोटे छोटे प्रिंसली स्टेट्स थे, जो लोग जो है जहाँ पे राजा राज करते थे वहाँ पे इंडियन गवर्नमेंट का इन्फ्लुएंस बहुत ही कम था। तो उसको एक नेशन के रूप में कैसे लिया जाए, तो ये काम करने का जो है सबसे फर्स्ट जो ये शुरू किया काम वो था सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, जिनको आयरन मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। उनको इसलिए कहा जाता है क्योंकि उन्होंने पूरे भारत को जोड़कर एक ऐसा भारत बनाया जो बाद में खंडित नहीं होने वाला था। तो इसमें उन्होंने 500 से ज़्यादा प्रिंसली स्टेट्स को कन्विंस किया कि आप लोग भारत में आ जाइए। इसमें से अब जो उस टाइम पे कुछ रह गया वो अभी तक है, जैसे जम्मू कश्मीर का इशू उस टाइम पे रह गया तो वो अभी तक रहा ही है, अभी तक वो कम्प्लीटली सॉल्व नहीं हुआ, अभी उसको यूटी भी बना दिया गया। अभी उसके बाद जो है ये था हमारा फर्स्ट चैलेंज, जिसमें अब हम थोड़ी दूर जाते हैं भाषा बदल जाती है, और दूर जाते हैं कल्चर बदल जाता है। तो इस तरीके से लोगों को अलग अलग तरीके से कन्विंस करना पड़ा कि आप लोग जो है भारत में आ जाएं, उस, उसके अंदर शामिल हो जाएं, अपने कॉन्स्टिट्यूशन को अपना लें, जो हमारे जो फंडामेंटल राइट्स हैं उनको यहाँ पे लागू करें। तो इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें जो है भारत को इंटीग्रेट करने में, उसकी इंटीग्रेशन में बहुत सारी चीज़ें जो हैं करनी पड़ी। उसके बाद हमारा दूसरा चैलेंज था कि डेमोक्रेटिक जो गवर्नमेंट है उसको स्थापित करना है। तो दूसरे चैलेंजेस के अकॉर्डिंग हमने जो है अपने कॉन्स्टिट्यूशन में इस चीज़ को शामिल किया कि हमें जो है हर एक सिटीज़न को वोट देने का अधिकार होना चाहिए। सबसे पहला डेमोक्रेसी का जो मापदंड है वो यही है कि हमारे देश में हर किसी को वोट देने का अधिकार है, चाहे वो अमीर है, गरीब है, जाति से संबंध रखता है किसी भी, और मोटा है या पतला है, सभी को है, सभी लोग जो है वो वोट दे सकते हैं अपना। इसके बाद जो है भारत ने रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी ली, जो कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट थी, यानी कि हमने इसको ऑलरेडी अडॉप्ट करने का सोचा था, फिर जो है कॉन्स्टिट्यूशन में इसको शामिल कर दिया गया। ये जो है थोड़ा सा जो ब्रिटिश है, ब्रिटिश पार्लियामेंट है, उस पर थोड़ा थोड़ा बेस्ड है, जो कि 1935 एक्ट था, जो government of India act of 1935, उसके अकॉर्डिंग था ये बहुत सारा कुछ। तो इसके अंदर उसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है। उसके बाद जो है ये वाली सिचुएशन थी कि जो हमें जो अपने भारत में स्थापित करना है डेमोक्रेसी। दूसरा चैलेंज ये था। तीसरा चैलेंज था कि हमें जो है डेवलपमेंट और वेलबींग हर एक सोसाइटी की इंश्योर करनी है, पूरी सोसाइटी की एज अ वॉल, किसी एक सेक्शन को नहीं हमने प्रिविलेज देना। लेकिन फिर जो है धीरे धीरे S C S T act ये ये वाली चीज़ों को जोड़ना था, क्योंकि उन लोगों ने डिसएडवांटेज देखी है बहुत सालों तक, इसलिए उनको जो है रिलीजियस के रिलीजन के आधार पे हमने किसी को भी कोई चीज़ नहीं दी है, ये ध्यान रखना, क्योंकि डेमोक्रेटिक सोसाइटी में रिलीजन के आधार पे हम किसी को कुछ नहीं देते, हम देते हैं तो सिर्फ इक्वालिटी के आधार पे, ओके, बेसिस ऑफ इक्वालिटी। तो ये सोशल जो स्पेशल प्रोटेक्शन है वो दी गई थी सभी को, लेकिन हम उनको सिक्योर ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन किसी को स्पेशल स्टेटस किसी धर्म को नहीं दिया जाएगा, ना ही स्टेट का कोई धर्म होगा। तो थर्ड चैलेंज था कि हमें हमारी पूरी सोसाइटी की वेलबींग के लिए काम करना होगा और ये डेमोक्रेटिक जो गवर्नमेंट है वो इसके लिए काम कैसे करेगी। तो ये था हमारा तीसरा चैलेंज। तो ये हमारा चैप्टर जो है इसमें फर्स्ट चैलेंज को ही हम स्टडी करेंगे। इसके बाद जो है, इसके बाद शुरू हो जाता है हमें जो है कि यूनाइट कैसे करें पूरे नेशन को। तो ये जो है हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक आप जो है ये पूरा चैप्टर, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो मुझे ज़रूर बताएं कि इसमें क्या-क्या और इम्प्रूव किया जा सकता है। Thank you.